भाई मुझे मेरी कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्ड करना है, कैसे करूं? ये सवाल मुझे कमेंट में बहुत बार पूछा गया है। तो चलिए आखिरकार इसका जवाब देने का वक्त आ गया है। मैं लेके आया हूं आपके लिए तीन ऐसे सॉफ्टवेयर, मतलब फ्री screen recording software. पहले मैं फ्री वर्ड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि फ्री की चीज़ें हमें ज़रूर जाननी चाहिए। ये तीन फ्री सॉफ्टवेयर है जिससे आप अपनी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, अपना वॉइस भी उसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं, या कंप्यूटर पे जो वीडियो चल रहा है उसका भी आवाज़ आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप कोई लेक्चर सुन रहे हो और आप चाहते हो लेक्चर रिकॉर्ड करे तो ये स्क्रीन रिकॉर्डर ज़रूर आपके कंप्यूटर में आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। और मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में अगला वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल तो ये तीन स्क्रीन रिकॉर्डर ज़रूर देखिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो ये वीडियो देखने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं। मैं सतीश, real tutorial चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब तो कीजिए, बेल आइकॉन पे भी क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। पर एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है learn more pro dot com, जो कि आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में रेडीमेड लिंक दी है वहाँ पे क्लिक करके जा सकते हैं। सो, इस वेबसाइट पे है क्या, ढेर सारे कोर्सेज के ऑफर चल रहे हैं जहाँ पे वीडियो एडिटिंग का कोर्स बस 99 रुपीज़ में फिलहाल के लिए चल रहा है ऑफर में। तो जल्दी से अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एडिटिंग का इस कोर्स को इनरोल कीजिए। इसमें क्या सीखने वाले उस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है, जाकर वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। और इन वेबसाइट पे जितने भी कोर्सेज चल रहे हैं वो कंप्यूटर में स्मार्ट बनाने के लिए आपको है और बहुत कम रेट में चल रहे हैं। इन कोर्सेज की फीचर्स ये कि कोर्सेज लाइफ टाइम के लिए एक्सेस है। ये वीडियोज़ मैंने न्यूली रिकॉर्ड किए, यूट्यूब के वीडियोज़ नहीं है, पहले बता देता हूँ। मैंने ये लॉकडाउन में मैं फ्री था तो पूरे वीडियोज़ रिकॉर्ड किए हैं, राइट। सो ये वीडियोज़ नए रिकॉर्डेड है, प्लस इस कोर्सेज की टेक्स्ट भी होंगी, कोर्सेज में Certificate भी मिलेगा और ऑफलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं। इतनी सारी चीज़ें आपको लाइफ टाइम एक्सेस के लिए मिल रही है, वो भी कम फीस में। 99 रुपीज़ कोर्स चालू हो रहा है और पावर पॉइंट का कोर्स तो फ्री रखा है मैंने। तो जल्दी से learn more pro dot com website पर जाइए, कोर्स इनरोल कीजिए और कुछ नया सीखिए, राइट। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि है तीन स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में। चलिए स्क्रीन पे जाते हैं। सो गाइस, जैसे कि इंट्रो पार्ट में मैंने आपसे कहा कि हम तीन स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में जानने वाले जो कि फ्री है, और पहला फ्री स्क्रीन रिकॉर्डर की स्क्रीन आपके सामने दिख रही है, गेट इट फ्री, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट पे आओगे, गेट इट फ्री। इसका नाम है Electra live screen recorder. Already मैंने डाउनलोड करके रखा है। मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे दिखाई देगा आपको, ये दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो रहा है और मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ। उसके लिए कीबोर्ड पे एक शॉर्टकट की मैं दबा रहा हूँ, विन प्लस, ये मैं की दबा रहा हूँ। ये विंडोज़ का फीचर है, आप किसी भी रिकॉर्डर में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और विन माइनस, अगर आप कीबोर्ड पे, मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आपको कि विन माइनस की कौन सी है, ये अगर आप दबाते हो तो जूम आउट होता है, जूम इन जूम आउट। लेकिन आपका माउस का पोर्शन वहाँ पे, मुझे गेट इट फ्री जूम करके दिखाना है, मैंने माउस यहाँ पे रखा है और मैं कीबोर्ड पे विन प्लस की दबा रहा हूँ, जूम हो रहा है, विन माइनस की दबा रहा हूँ, जूम आउट हो रहा है।
यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स डॉट कॉम ये नाम मुझे जूम करके दिखाना है, तो माउस वहाँ पे रखा, अभी आपको नाम दिखाई दे रहा है, माइनस कर दिया मैंने। ओके, इस तरह से ये डाउनलोड होगा, उसके बाद आपको इसे इंस्टॉल करना है। आपको उसमें नहीं इंस्टॉल करके रखा है, मैं आपको डायरेक्टली वो दिखा देता हूँ अभी, क्योंकि ये डाउनलोड होने के लिए अभी टाइम लगेगा। अब मैंने इसे डाउनलोड करने के बाद बस इसके ऊपर क्लिक किया और उसके बाद next next install. Installation process सभी रिकॉर्डर्स की सिंपल है। तो चलिए मैं डेस्कटॉप पे दिखाता हूँ। मेरे डेस्कटॉप पे ऑलरेडी ये इंस्टॉल है तो मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूँ और यहाँ पे आप डेस्कटॉप पे देख सकते हैं इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन रिकॉर्डर, ये ऑलरेडी इंस्टॉल है, आइकॉन दिखाई दे रहा है। सो, ये यहाँ पे नहीं मिला आपको तो आप स्टार्ट में जाकर भी सर्च कर सकते हैं इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन। ये दिखाई दे रहा है आपको इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन स्टार्ट में भी अवेलेबल है, यहाँ पे इंस्टॉल है और यहाँ पे भी है। ओके, सो अगर मुझे अभी इसे रन करना है तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा। यहाँ पे देखिए अभी ये स्क्रीन रिकॉर्डर कैसे काम करता है मैं पहले बता रहा हूँ। हाँ, अभी जो मैं रिकॉर्ड करके बता रहा हूँ ये दूसरे रिकॉर्डर से इसका रिकॉर्डिंग बता रहा हूँ, राइट। तो वो दूसरा रिकॉर्डर कौन सा है, मैं रेगुलर कौन सा यूज़ करता हूँ ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अब जब मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा ना तो राइट कॉर्नर में आपको ध्यान देना है। चलिए राइट कॉर्नर में मैंने माउस रखा और मैं कीबोर्ड पे विन प्लस करूँगा तो पता है आपको जूम होने वाला है। आपको दिखाई दे रहा है इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन रिकॉर्डर 1.2, ये उसका वर्जन है और न्यू स्टार्ट पॉज और स्टॉप बटन आ रहा है। आपको हमने स्टार्ट नहीं किया है अब तक, तो इसीलिए यहाँ पे बाकी के सब ऑप्शंस डिसेबल है। तो मैं यहाँ पे न्यू पे क्लिक करता हूँ। न्यू पे क्लिक करने के बाद एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने आ रहा है, इसे मैं बीच में लेके आता हूँ और इसके बारे में समझाता हूँ, क्योंकि ये सेटिंग्स आपको पता होनी चाहिए डायलॉग बॉक्स में जो जो अवेलेबल है ये सेटिंग्स, ताकि आप प्रॉपरली रिकॉर्ड कर सके, राइट। जो भी सीखना है प्रॉपर सीखो यार। तो चलिए इसे जान लेते हैं। सबसे पहले आपको दिख रहा है यहाँ पे screen settings option, full screen recording है। फुल स्क्रीन में स्क्रीन सेटिंग्स में जाओ, स्क्रीन सेटिंग में वो पूछ रहा है आपको कीप ओरिजिनल साइज, जो ओरिजिनल साइज है स्क्रीन की वही रहेगी, हम उसमें चेंज नहीं करेंगे। यहाँ पे आपको रिजोल्यूशन चेंज करने के लिए आता है, फिलहाल हम एज इट इज साइज रखेंगे। उसके बाद हाईएस्ट क्वालिटी हम रखेंगे, जो कि यहाँ पे आप इंस्टॉल करते ही नॉर्मल क्वालिटी आता है, तो आप इसे हाईएस्ट क्वालिटी कीजिए। यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन आपको हाईएस्ट क्वालिटी रखना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है फ्रेम रेट, यहाँ पे है 8, एज इट इज रहने दो। Include task bar in the screen recording, yes ये रहना चाहिए टास्क बार, मतलब ये टास्क बार भी इंक्लूड करो, क्योंकि आप टास्क बार पे कुछ दिखा रहे हो नीचे का, तो उस टाइम पे वो भी दिखना चाहिए, इसलिए ये भी चेक रखो। और कैप्चर द माउस कर्सर ये भी ऑन रखो। माउस कर्सर, माउस का पॉइंट पता चलना चाहिए कि कहाँ पे जा रहा है, राइट। तो ये भी यहाँ पे ओके रखो। ये screen recording में सेटिंग्स आपको करनी है। दूसरा है कि आपको लगता है कि यार मुझे पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं करना है, तो उस समय में आप क्या करोगे, फुल स्क्रीन की जगह screen recording पे क्लिक करोगे, स्क्रीन एरिया रिकॉर्डिंग पे क्लिक करोगे। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ऐसा ड्रैग करूँगा, ये देखिए आपको कुछ लाइन दिखाई दे रहा है और इतना ही पोर्शन में जो है ना उतना ही रिकॉर्ड होगा अगर मैं स्क्रीन एरिया रिकॉर्डिंग दूंगा तो। अगर मुझे रिकॉर्डिंग करना है तो मुझे फुल स्क्रीन करना है तो फुल स्क्रीन। आगे वेबकैम यहाँ पे हाईलाइट नहीं हो रहा है, वेबकैम सेटिंग भी आएगी आपके लिए, लेकिन जब आपके कंप्यूटर में वेबकैम कनेक्टेड है तभी हाईलाइट होगा, या फिर आपके लैपटॉप में तो वेबकैम रहता है, आप जब क्लिक करोगे तो आपका चेहरा भी यहाँ पे दिखाई देगा। सो, और लाइव सेशंस आपको करना है तो इसके लिए भी दिया गया है। फिलहाल मैं ये सारी चीज़ें नहीं करना चाहता हूँ, फुल स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको ऑप्शंस है, आपको ये सारे ऑप्शंस आप ले सकते हैं, इलेक्ट्रा लाइव एंड ऑल।
कॉन्फ़िगर प्रेजेंटर वीडियो। अब यहाँ पे क्या होता है कि आप अपना रिकॉर्डर, मतलब आपका जो फुल स्क्रीन है, स्क्रीन तो रिकॉर्ड होगा, साथ में आपका छोटा सा वेबकैम आ जाएगा, एक कॉर्नर में आप रख सकते हैं, टॉप लेफ्ट में या बॉटम राइट में। बॉटम राइट में आपका कैमरा दिखाई देगा, यहाँ पे कॉर्नर में आपका छोटा सा दिखा होगा ना आपने, बहुत सारे यूट्यूब वीडियोज़ में वो बनाते हैं, अपना फेस भी दिखाते हैं छोटा सा कॉर्नर में। लेकिन उसके लिए आपको वेब कैम रहना चाहिए, वेब कैम सेटिंग में आपका वेब कैमरा यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। और बॉटम राइट में यहाँ पे कैमरा दिखाई देगा, अगर यहाँ से आप क्लिक करते हो, कैमरा अगर कनेक्टेड है तो आपका एक छोटा सा यहाँ पे व्यू दिखाई देगा। आप ये ट्राई कर सकते हैं आपके लैपटॉप में, अगर वेबकैम मतलब लैपटॉप में रहता है आपको, लेकिन आप ट्राई कर सकते हैं। कंप्यूटर में तो आपको एक्सटर्नली कनेक्ट करना पड़ेगा। कॉन्फ़िगर वाटरमार्क भी दिया है, अगर आप नहीं चाहते ये तो ये वाटरमार्क रख सकते हैं आप। वाटरमार्क में क्या करो, इंसर्ट वाटरमार्क। अब वाटरमार्क में आपकी कंपनी का लोगो वगैरह ले सकते हैं आप। मैंने यहाँ पे लोगो ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखा है पहले से, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आपका जो लोगो जहाँ पे भी स्टोर है उसे जाकर आपको सिलेक्ट करना है। मेरे पास जहाँ पे लोगो स्टोर था वो मैंने सिलेक्ट कर लिया है, मैं आपको दिखाऊंगा ये लोगो कैसे आएगा। और लोगो की साइज़ मैंने आपको कम रखी है हंड्रेड हंड्रेड। आपको दोनों मतलब आपका स्क्वायर लोगो होना ज़रूरी रहता है ज़्यादातर, स्क्वायर नहीं है तो उसके हिसाब से आप उसे रख सकते हैं, लेकिन मेरा स्क्वायर लोगो है तो मैंने साइज़ में विड्थ और हाइट में भी हंड्रेड रख दिया है। ओपेसिटी मैंने हंड्रेड रखा, अगर मुझे ट्रांसपेरेंट चाहिए तो मैं जीरो यहाँ पे ओपेसिटी रखूँगा फोर्टी परसेंट, तो ट्रांसपेरेंट दिखाई देगा। मुझे ट्रांसपेरेंट नहीं करना है, ओपेसिटी हंड्रेड रख दिया मैंने, ओके, ट्रांसपेरेंट लोगो नहीं चाहिए, ठीक है। मैंने ये सारी चीज़ें ऊपर की बता दी आपको। अब मेन पोर्शन पे आते हैं हमारा रिकॉर्ड ऑडियो। अब रिकॉर्ड ऑडियो में क्या होता है कि अगर आपको ऑडियो रिकॉर्ड करना है तो आपको पहले माइक्रोफोन सिलेक्ट कीजिए, मतलब आपका जो माइक से रिकॉर्ड करना है बस। देखिए माइक में जो मैं बोल रहा हूँ ये रिकॉर्ड होगा। माइक सेटिंग में आपका माइक कौन सा है वो सिलेक्ट करना होगा। आपको आपने जो माइक यूएसबी माइक भी कनेक्ट किया, आपने आ, दूसरा माइक भी, मतलब जो 3.5 mm का जैक रहता है माइक का, उसमें भी इंसर्ट किया माइक, तो आपको यहाँ पे माइक सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आएगा। फिलहाल एक ही माइक जो सिलेक्टेड है, एक ही मेरा कनेक्टेड है, मेरा सैमसंग यूएसबी का माइक कनेक्टेड है, तो ये यहाँ पे मैंने सिलेक्ट रखा है। ये यहाँ पे आपको दिख रहा है, मैं अभी बोल रहा हूँ तो ये देखिए फ्रीक्वेंसी यहाँ पे पता चल रहा है कि चालू है, राइट, ग्रीन में आ रहा है वो, तो ठीक है। रिकॉर्ड system sound, ये ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं। इसमें क्या होता है, आप ऑनलाइन लेक्चर्स भी रिकॉर्ड करना चाहते हैं, जैसे कि कंप्यूटर में जो वीडियो चल रहा है उसका आवाज़ भी रिकॉर्ड होना चाहिए, तो रिकॉर्ड system sound, तभी आपका माइक रिकॉर्ड नहीं होगा। लेकिन तो आपको माइक और दोनों भी चाहिए, जैसे कोई ऑनलाइन लेक्चर चल रहा है, सामने वाला कोई बोल रहा है तो उसका भी आवाज़ रिकॉर्ड होना चाहिए। So record both microphone and system sound, right, ये ऑप्शन आप चेक कीजिएगा, तभी आपको जब ऑनलाइन लेक्चर चल रहा है, सामने वाला कुछ बोल रहा है, उसका भी आवाज़ रिकॉर्ड होना चाहिए। ग्रेट, तो ये आपको समझ में आया होगा, ये सारी सेटिंग्स मैंने यहाँ पे कर दी। अब यहाँ पे आ रहा है डेस्कटॉप फाइल कहाँ पे सेव करनी है आपको, यहाँ पे क्लिक करो और फाइल का नाम दो। मैंने फाइल का नाम ऑलरेडी दिया है, फर्स्ट करके आप सेकंड कुछ भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे फाइल का नाम रखना है। मैं फाइल का नाम देना चाहता हूँ फर्स्ट रिकॉर्डिंग करके, फर्स्ट स्क्रीन रिकॉर्ड वगैरह, ऐसा कुछ भी दे सकते हैं आप। फर्स्ट आर ई सी दे रहा हूँ मैं, ओके सेव यहाँ पे आएगा और ओके करेंगे। अभी ये सारी सेटिंग्स करने के बाद देखिए क्या क्या सेटिंग्स की न्यू में की, जो भी सेटिंग्स हमें करनी है इस वाले स्क्रीन में करनी है। मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये सारी सेटिंग्स हमने देखी, record audio, record microphone and all and all. तो चलिए ये सब सेटिंग होने के बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट करोगे कंट्रोल अल्ट एस ये स्टॉप के लिए दिया है उन्होंने, आप यहाँ से भी स्टॉप कर सकते हो और नोटिफिकेशन से भी। कैसे मैं बताता हूँ, अभी जो होगा ये रिकॉर्ड होगा। जैसे मैंने यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक किया है ये रिकॉर्ड हो रहा है, ये माउस मैं यहाँ पे घुमा रहा हूँ, ये रिकॉर्ड हो रहा है। चलिए मैं कोई वीडियो भी प्ले करके दिखाता हूँ। जैसे मैं मेरी वेबसाइट पे आता हूँ, यहाँ पे एक वीडियो है, ये मैं प्ले कर रहा हूँ।
अपलोड कर दिए हैं।
Now you can check it out कि ये system sound भी रिकॉर्ड करेगा, आपको सुनाई देगा, राइट।
साथ ही में आपको पाइवट टेबल कंप्लीट सीखने मिलेगा। पाइवट टेबल, पाइवट चार्ट, टेबल कैसे जनरेट होता है, रेंज कैसे जनरेट होती है।
तो मैं इसे स्टॉप कर देता हूँ। इस रिकॉर्डिंग को भी मुझे स्टॉप करना है तो मैं आपको यहाँ पे चला जाऊँगा नोटिफिकेशन में, कंट्रोल अल्ट एस उसकी शॉर्टकट की भी दी है उन्होंने। और यहाँ पे नोटिफिकेशन में जाने के बाद यहाँ पे इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन आ रहा है, ये देखिए ये आइकॉन है, इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन का आइकॉन इस तरह से। और नाउ रिकॉर्डिंग आ रहा है तो मैं इसे स्टॉप करता हूँ। जैसे मैं स्टॉप करूँगा ये प्ले करने के लिए आएगा, मैं यहाँ से प्ले नहीं करना चाहता हूँ। चलिए देखता हूँ डेस्कटॉप ये फाइल आई कि नहीं, आ गई है, क्या बात है। यहाँ पे फर्स्ट रिकॉर्डिंग करके ये फाइल है, मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा और open with VLC media player, right. So recording कैसे करना है इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन से, ये मैंने बता दिया। ये पहला सॉफ्टवेयर था। दूसरे सॉफ्टवेयर की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है, मैंने ऑलरेडी वेबसाइट विजिट की है, और जिसका नाम है एक्टिव प्रेजेंटर। इस वेबसाइट को विजिट करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और विंडोज़ और मैक के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे मैक के लिए भी दिया गया है। यहाँ से विंडोज़ के लिए आपको डाउनलोड करना है, Windows 10 8 सब 7 के लिए भी चलता है। डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कीजिए, डबल क्लिक करके इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आपके डेस्कटॉप पे वो आ जाएगा। ये रहा, ये दिखाई दे रहा है आपको एक्टिव प्रेजेंटर। ओके, ये मेरे डेस्कटॉप पे इंस्टॉल है और मैं इसे डबल क्लिक करूँगा इसे स्टार्ट करने के लिए। ये पावर पॉइंट की तरह काम करता है। इलेक्ट्रा लाइव स्क्रीन को फिलहाल के लिए बंद कर देते हैं। ओके, अब ये क्या हो रहा है कि आपको कै, कैसा मोड चाहिए ये बताता है आपको। Customize your look and feel. ये सॉफ्टवेयर का लुक कैसा चाहिए आपको, डार्क मोड में चाहिए, आप बहुत देर तक काम करने वाले हो, आप थोड़ी देर तक काम करने वाले हो, लाइट मोड में जा सकते हैं। मैं फिलहाल लाइट मोड लेता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ। ये पावर पॉइंट की तरह सॉफ्टवेयर है, जी हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो जैसे आप स्टार्ट करोगे यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिखाई दे रहा है ना एक्टिव प्रेजेंटर में रिकॉर्ड वीडियो ऑप्शन। सो इस रिकॉर्ड वीडियो ऑप्शंस पे मैं क्लिक करूंगा। Look at that record video. So record video options पे मैं यहाँ पे पहले क्लिक करता हूँ और जैसे मैं क्लिक करूँगा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आ रहे हैं कि कैसे रिकॉर्ड करना है आपको। फुल स्क्रीन, हमें फुल स्क्रीन करनी है, कस्टम स्क्रीन यानी कि क्रॉप जितना चाहिए उतना रिकॉर्ड कर सकते हैं आप। वेब कैम ऑन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन मेरा वेब कैम ही कनेक्टेड नहीं है। ऑडियो, ऑफकोर्स ऑडियो चाहिए, हमें नहीं चाहिए तो यहाँ से हम माइक बंद करके रख सकते हैं। ऑडियो चाहिए, यहाँ पे माइक्रोफोन दिखाई दे रहा है ना, ऑडियो चाहिए। And you can start the recording like this.
सो नाउ रिकॉर्ड बटन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करेंगे, control end button to stop recording ये आ रहा है। सो, अभी ये रिकॉर्ड हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ और ये सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगी, राइट। अब मैं कंट्रोल और एंड बटन कीबोर्ड पे दबाता हूँ तो ये रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया। स्टॉप होने के बाद नाउ यू कैन सी यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग लोड हो जाएगा। ओके, ये रिकॉर्डिंग यहाँ पे लोड हो रहा है। यहाँ पे एक अच्छी चीज़ है कि आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे आ, नहीं चाहिए, अनवांटेड पार्ट यहाँ पे कट करना है तो आप कट भी कर सकते हैं। लेकिन इस रिकॉर्डर के लिए मैं रिकमेंड करूँगा एक अच्छा रैम होना ज़रूरी रहता है इसमें, क्योंकि एडिटर भी अवेलेबल है। तो जब एडिटिंग आप करते हो इसमें तो थोड़ा सा एक्सपोर्ट होने के लिए टाइम लगता है। अब यहाँ पे प्ले करके भी देख सकते हैं ये रिकॉर्डिंग हुआ है कि नहीं हुआ है। प्ले कीजिए, यहाँ पे प्ले बटन पे क्लिक करता हूँ मैं, ये प्ले हो रहा है। Now you can listen the sound also करता हूँ और ये स्टॉप।
रिकॉर्ड हो रहा है जैसे मैं यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक।
ओके, यहाँ पे कोई पोर्शन नहीं चाहिए आपको तो उतना पोर्शन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। कैसे सिलेक्ट करना है, जैसे मुझे यहाँ से यहाँ से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, कौन सा पोर्शन मुझे कट करना है। मैंने जूम करके बताया आपको, यहाँ पे इतना सिलेक्ट किया, शिफ्ट बटन प्रेस करके आगे तक यहाँ तक चाहिए, इतना सिलेक्ट हो गया। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे आपको ट्रिम वगैरह यहाँ पे डिलीट ऑप्शन है, डिलीट रेंज, ये देखिए जितना सिलेक्ट किया है डिलीट रेंज, तो आप यहाँ पे डिलीट कर दो इतना रेंज, तो उतना पोर्शन डिलीट हो जाएगा। तो ये ऑप्शंस इसके अंदर दिया गया है, आप डिलीट भी कर सकते हैं बीच का पोर्शन वगैरह। अब फाइनली जब आपको लगता है कि यार ये सारा हो गया, मैंने जो अनवांटेड पार्ट है वो निकाल भी दिया इसमें से, अनवांटेड पार्ट भी निकाल सकते हैं। और बहुत सारी चीज़ें भी होती है कि एडिटर ही है, फ्री एडिटर, इसके ऊपर एक मैंने बोला एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा अगर आपकी रिक्वेस्ट है तो ये फ्री एडिटर कैसे काम करता है। अब फिलहाल हम एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट वीडियो ऑप्शन में चले जाएंगे। एक्सपोर्ट में ध्यान दीजिए, इधर ऊपर एक्सपोर्ट ऑप्शन दिया गया है, एक्सपोर्ट मेनू है, और उसके अंदर आपको यहाँ पे वीडियो ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ये मेनू सेलेक्ट करना है। वीडियो पे क्लिक कर रहा हूँ मैं और वीडियो में क्या रखना है, साइज, विड्थ वगैरह सारी चीज़ें दी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे फॉर्मेट लेता हूँ, सपोज एम पी फोर फॉर्मेट मुझे चाहिए तो एम पी फोर फॉर्मेट, ज़्यादातर वीडियोज़ एम पी फोर में रहते हैं इसलिए एम पी फोर फॉर्मेट में ले रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करना है। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है आपके लिए कहाँ पे सेव करना है फाइल को। आप डेस्कटॉप पे सेव करना चाहते हैं डेस्कटॉप, और नाम देना चाहते हैं दीजिए। इसे मैं नाम देता हूँ माई न्यू वीडियो, इस तरह से मैं देता हूँ माई न्यू वीडियो। और यहाँ पे भी एम पी फोर ही फॉर्मेट चाहिए एक्चुअली, इसका M P four format, look at there, save as M P four format, save M P four, my video M P four, right. Desktop पे सेव होने वाला है, ओके कीजिए। ये एक्सपोर्ट हो रहा है file, now you can check it out. ये एक्सपोर्ट फास्ट हो जाएगा, छोटा वीडियो, आपको बड़ा वीडियो रहेगा तो थोड़ा सा टाइम भी लेगा। प्ले करना है प्ले कर सकते हैं आप, नहीं करना है नहीं, या ओपन फोल्डर भी ऑप्शन दिया डायरेक्टली आप डेस्कटॉप फोल्डर में कहाँ पे ये लोकेटेड है वहाँ से ये देख सकते हैं आप, आपका वीडियो कहाँ पे है। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये माय न्यू वीडियो भी है और यहाँ से आप इसे रन कर सकते हैं। वी एल सी प्लेयर में हम ओपन करते हैं आपको इसे आ रहा है, आ रहा है। सो अभी ये रिकॉर्ड हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ, अब मैं कंट्रोल और एंड बटन। तो ये था हमारा सेकंड सॉफ्टवेयर एक्टिव प्रेजेंटर, जिसके जरिए हम screen recording कर सकते हैं, राइट। पहला रिकॉर्डर हमने देख लिया, दूसरा रिकॉर्डर भी हमने देख लिया, अब तीसरा जो मेरा फेवरेट है वो है वंडरशेयर फिल्मोरा।
और तीसरा जो स्क्रीन रिकॉर्ड है उसका नाम है वंडरशेयर फिल्मोरा, जो मेरा फेवरेट है, जो, जो मैं अभी रिकॉर्डिंग करता हूँ हमेशा इसमें ही करता हूँ। और ये एक एडिटर भी है, जी हाँ, मेरे वीडियोस में इसमें एडिट करता हूँ। और इसके ऊपर मतलब ये एडिटर कैसे काम करता है, फिर वंडरशेयर फिल्मोरा रिकॉर्डिंग और एडिटर दोनों भी मैंने एक कोर्स डिज़ाइन किया है इसके ऊपर, और ये कोर्स मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है। वेबसाइट का नाम तो आपको पता ही होगा, लर्न मोर प्रो डॉट कॉम, जिसकी लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में है। जी हाँ, वेबसाइट पे जाइए, कोर्सेज सेक्शन पे आप क्लिक कीजिए। ये जो वीडियो एडिटर है ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान वीडियो एडिटर है, मतलब आपको फटाफट वीडियो एडिट करना है आपका यूट्यूब के लिए, तो आपको ये वंडरशेयर फिल्मोरा सीखना चाहिए। इसके अंदर मैंने यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ये वीडियो एडिटिंग का कोर्स है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मैंने रखा है, ये ऑफर में चल रहा है, बहुत सारे लोगों ने इनरोल भी किया है। इसके अंदर जाकर देख सकते हैं आप मैं क्या क्या कंटेंट आपको पढ़ाने वाला हूँ, ये सब कंटेंट्स यहाँ पे आपको डिटेल में दिखाई देंगे। इतने सारे कंटेंट्स, मतलब आप अपने वीडियो में टेक्स्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, ग्रीन स्क्रीन कैसे ऐड कर सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने बता दी इस कोर्स के अंदर। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इनरोल कीजिए, और भी कोर्सेज मेरे वेबसाइट पे चल रहे हैं, अगर आप उनमें भी इंटरेस्टेड है तो इनरोल कीजिए कोर्सेस सेक्शन में जाकर। फिलहाल तो ये मेरे वेबसाइट के बारे में था। Desktop पे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे दिखाई दे रहा है मेरा ये सॉफ्टवेयर मैंने डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखा है, वंडरशेयर फिल्मोरा। Desktop पे आपको आइकॉन दिखाई दे रहा है, ओके, वंडरशेयर फिल्मोरा। ये डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद आपके भी Desktop पे आपको आने वाला है। डबल क्लिक करके इसे रन करना है, मैंने यहाँ पे रन कर दिया है। सॉफ्टवेयर यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर। अब मैं सबसे पहले यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ऊपर रिकॉर्ड ऑप्शन, यही देखना है हमें, राइट। सो रिकॉर्ड ऑप्शंस के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको मिलेंगे। रिकॉर्ड पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे record from webcam, record PC screen, record voice over, यहाँ पे भी ऑप्शन आ रहा है वेब कैमरा सब वगैरह आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। हमारा काम तो PC स्क्रीन का है, मतलब हमें screen recording करना है ना, तो उसके लिए हम बस इसी ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक करेंगे, कैमरा वगैरह नहीं करना है। फिलहाल जैसे आप क्लिक करोगे ये सॉफ्टवेयर मिनिमाइज हो जाता है और सामने आ जाता है उसका सेटिंग्स, ये दिखाई दे रहा है रिकॉर्डिंग का सेटिंग्स। तो यहाँ पे आ रहा है full screen, custom and target window. ये एक बढ़िया है, मतलब इसमें एक ऑप्शन है टारगेट विंडो, यानी कि आपका कोई एप्लीकेशन चल रहा है उसी का ही रिकॉर्ड होना चाहिए, तो आप टारगेट विंडो करके उस एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। कस्टम तो आपको पता है जितना स्क्रीन चाहिए उतना सिलेक्ट कर सकते हैं, and full screen you know that होता क्या है। सो टारगेट विंडो के बारे में मैंने आपको बताया कि एक पर्टिकुलर स्क्रीन ही रिकॉर्ड होगा, जो स्क्रीन आप सिलेक्ट करोगे। फुल स्क्रीन मतलब पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड होने वाला है। तो मैं यहाँ पे फुल स्क्रीन ही रखूँगा फिलहाल के लिए, फुल स्क्रीन ही हमें करना है। यहाँ पे एक और चीज़, यहाँ पे रिजोल्यूशन आ रहा है, ये दिखाई दे रहा है one two eight zero by seven twenty है ना, विड्थ में one two eight zero by height में दिखाई दे रहा है सेवन ट्वेंटी। ये सेवन ट्वेंटी और जो रिजोल्यूशन है ना ये है सिक्सटीन एज ए नाइन, और यही रिजोल्यूशन आपको रखना है। मतलब ये रिजोल्यूशन आता कैसे, एक्चुअली आपकी कंप्यूटर का रिजोल्यूशन वैसे सेट करना है आपको। जी हाँ, ये पहले रिकॉर्डिंग के पहले याद रखो कि सभी कंप्यूटर्स का मतलब आपकी जो कंप्यूटर्स है उसका रिजोल्यूशन आपका सिक्सटीन एज नाइन होना ज़रूरी है। अगर कोई और रिजोल्यूशन में तो आपकी स्क्रीन में साइड में क्रॉप दिखाई देगा या ब्लैक पोर्शन दिखाई देगा। तो उसके लिए क्या करना है, कंप्यूटर पर राइट क्लिक करना है, मतलब Desktop पर राइट क्लिक करना है आपके, और Desktop पे राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे personalise and display setting option दिख रहा है, उसमें डिस्प्ले सेटिंग्स ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको।
तो जब आप डिस्प्ले सेटिंग्स करोगे, ये कंप्यूटर में, हर एक कंप्यूटर में आपको ये जो होते हैं ना डिस्प्ले रेजोल्यूशन मिलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, मेरा है फिलहाल ये selected one two eight zero seven twenty supported है मेरे इस इस desktop पे। तो आपके जो desktop पे सपोर्टेड है, आप मैक्सिमम रेजोल्यूशन वाला ले सकते हैं, लेकिन सिक्सटीन एज नाइन का ही रेजोल्यूशन होना चाहिए, जैसे कि ये वाला भी चलेगा सिक्स सेवन सिक्सटी एट वाला। One three six six seven sixty eight या फिर वन ज़ीरो एट ज़ीरो अगर सपोर्ट कर रहा है आपका डिस्प्ले तो वन ज़ीरो एट ज़ीरो का रिजोल्यूशन भी आप रख सकते हैं। मैंने ये रिकमेंडेड डिस्प्ले नहीं रखा है क्योंकि ये सब मेरे रिकॉर्डिंग के लिए प्रॉपर नहीं है। तो चलो फिलहाल मैं आपको अभी आगे दिखाता हूँ यहाँ पे आगे क्या सेटिंग्स है। आगे आपको यहाँ पे माइक्रोफोन दिख रहा है, माइक्रोफोन यहाँ से मतलब ऑन ऑफ करना है तो कर सकते हैं, डिसेबल इनेबल, और यहाँ पे स्पीकर भी इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। मतलब आप सिस्टम का साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं, कोई लेक्चर चल रहा है मैंने बताया था, तो वो भी आप यहाँ पे बंद करना चाहते हैं, अंदर जो लेक्चर चल रहा है उसका आवाज़ नहीं चाहिए तो वहाँ से बंद कीजिए या उसे चालू कर सकते हैं, right, it's up to you. अब रिकॉर्ड बटन पे आप क्लिक करके रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन एक मिनट रुकिए। रिकॉर्ड करने के पहले आपको एक छोटा सा ऑप्शन और बताना चाहूँगा, जो कि छोटा सा नहीं है, ऑप्शन बड़ा है। यहाँ पे छोटा सा ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेटिंग्स करके, ये दिखाई दे रहा है ना छोटा सा, तो ये सेटिंग्स में आपको जाना है, इसकी कुछ सेटिंग्स आपको पहले करनी है रिकॉर्डिंग की। उसमें जब आप क्लिक करोगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि आपकी फाइल एक्सपोर्ट कहाँ पे होगी। ऑफकोर्स ये डिफ़ॉल्ट लोकेशन जो रहता है ना डॉक्यूमेंट्स में वंडरशेयर फिल्मोरा और रिकॉर्डर फोल्डर रहता है, वहाँ पे रहता है इसका। डॉक्यूमेंट्स में सही होगा, याद रखिए वंडरशेयर फिल्मोरा। और नीचे फ्रेम रेट क्या चाहिए आपको वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। क्वालिटी कैसे चाहिए आपको यहाँ पे बेस्ट भी रख सकते हैं आप वीडियो की quality, it's up to you again. Stop recording after, मतलब आपको रिकॉर्डिंग कब स्टॉप करना है, लाइक एक घंटे के बाद आपका लेक्चर एंड हो रहा है तो आपको ऑटोमेटिक स्टॉप होना चाहिए, लेक्चर चल रहा है वो रिकॉर्ड कर रहे हैं आप, तो वो स्टॉप रिकॉर्डिंग आफ्टर ये आप टाइमर लगा सकते हैं। माउस का जो क्लिक्स है वो रिकॉर्डिंग के दौरान दिखना चाहिए, यस, वो भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। प्ले माउस साउंड, अगर माउस का साउंड भी, माउस का आवाज़ भी आना चाहिए आपको ऐसा लगता है, तो आप ये भी क्लिक करके रख सकते हैं। और ये दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखिए। नीचे start and stop hot key, ये मैंने F6 रखा है क्योंकि F6 मैं आ, किसी और के लिए ज़्यादा यूज़ नहीं करता, और ऐसी की यहाँ पे रखनी जो आप यूज़ नहीं करते हो कीबोर्ड पे। जी हाँ, यहाँ पे दरअसल जब आप इंस्टॉल करते हो तो वहाँ पे स्पेस रहता है, और स्पेस के कारण अगर आप आ, मतलब रिकॉर्डिंग करते हो और स्पेस दबा दिया आपने तो रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाता है, क्योंकि आप कुछ भी वर्ड टाइप करने के बाद स्पेस ही देते हैं ना। और पॉज का भी वैसे ही है, तो पॉज में और स्टॉप में कुछ ऐसी कीज़ आप रखो यहाँ पे जो आप यूज़ नहीं करो, जैसे मैंने पॉज में कुछ और ही दिख रहा है, ओके। और यहाँ पे ये शॉर्टकट की आप ऐसे रखिए जो आप रेगुलर यूज़ नहीं करते हो, लेकिन आपको याद रहे कि भाई स्टॉप के लिए मैंने क्या रखा है, ताकि वो की प्रेस करने के पहले आप दिमाग में रखोगे कि भाई हाँ एफ सिक्स मुझे स्टॉप के लिए, रिकॉर्डिंग स्टॉप के लिए प्रेस करना है और बाकी चीज़ों के लिए नहीं प्रेस करना है। अगर आप प्रेस करोगे तो बीच में रिकॉर्डिंग स्टॉप होगा जब आप कुछ लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हो तो। और यहाँ पे आप कोई और कीज़ भी रख सकते हैं, लेकिन, लेकिन इसे आप ब्लैंक नहीं रख सकते, याद रखिए। इसके साथ आप रिकॉर्ड द कैमरा स्ट्रीम ये ऑप्शन चेक कर सकते हैं, जिससे आपका कैमरा भी यहाँ पे फिजिबल हो जाएगा, वेब कैम अगर आपके कंप्यूटर में वेब कैम है तो अगेन कंडीशन अप्लाई। यहाँ पर रिकॉर्ड बटन पे मैं क्लिक करता हूँ, ये सारी सेटिंग्स तो मैंने आपको बता दी, ये सारी सेटिंग्स में इंपॉर्टेंट रखना है, स्टार्ट स्टॉप हॉट की की सेटिंग्स।
बाकी तो नॉर्मली है और अभी आपको रिकॉर्डिंग स्टार्ट करना है तो आप स्टार्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। ये रेड बटन जो दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिए, रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। Okay, three two one and go, recording start हो रहा है। नाउ अगर आपको रिकॉर्डिंग स्टॉप करना है तो मतलब आपको रिकॉर्डिंग अभी देखना है तो कुछ आप माउस वगैरह इधर उधर मूव करके स्टार्ट पे क्लिक करके देख सकते हैं। और रिकॉर्डिंग स्टॉप करना है तो लाइक एफ सिक्स मैंने जो शॉर्टकट की रखी वो मैं प्रेस करके रिकॉर्डिंग स्टॉप कर सकता हूँ। अभी एफ सिक्स मैंने प्रेस किया और ये रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया और मैं इस विंडो को बंद कर देता हूँ। आपको ये रिकॉर्डिंग दिखाई देगी यहाँ पे, इसी एडिटर में आपको दिखाई देगी तुरंत। आप देखना है तो यहाँ पे डबल क्लिक करके इसे देख सकते हैं, प्ले करके देख सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया कि ये रिकॉर्ड कैसे करता है, ये आपको सेव कहाँ पे हो रहा है, डॉक्यूमेंट्स में सेव हो रहा है ये। सो, कैसे लगा दोस्तों आज का ये real tutorial? उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और पसंद आया तो आपने ऑलरेडी लाइक बटन पे क्लिक किया होगा, नहीं किया तो आप कीजिए यार, लाइक करने में क्या जाता है, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे comment section में बता दीजिए कैसा था आज का ये वीडियो। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल हैं उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो विजिट कीजिएगा और कुछ नया सीखते रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ये हमारा स्लोगन हमेशा के लिए रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।